कथित शीश महल घोटाले को लेकर भारतीय जनता पार्टी aam aadmi party को हमेशा से घेरती आई है। इस मामले में फिर एक मोड़ आया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं leader of opposition delhi vidhan sabha Vijender Gupta। तो गुप्ता जी, आपने अभी विजिलेंस को एक कंप्लेंट भी दी है, क्या है ये सारा मामला?
ये पूरा मामला है, ये जो शीश महल आप देख रहे हैं, जहां हम उसके नज़दीक खड़े हैं यहाँ पर, ये 10,000 गज की ओरिजिनल प्रॉपर्टी थी जो शीश महल जब केजरीवाल जी को ये 6 फ्लैग स्टाफ रोड अलॉट हुआ, लेकिन उसके बाद उन्होंने इसमें जजिस से जो इसके एडजेसेंट जो सरकारी आवास थे, 10 आवास जिसमें जजिस रहते थे, जिसमें भारत के पूर्व गृह सचिव रहते थे, जिसमें इस समय जो चीफ सेक्रेटरी अरुणाचल प्रदेश के वो रहते थे, यानी कि 8 तो टाइप 5 फ्लैट्स और 2 बंगलो, ये लगभग मिलाकर के तीस हज़ार स्क्वायर फीट, तीस हज़ार स्क्वायर मीटर एरिया और इसमें लगभग जोड़ा गया और ये 40,000 से भी ज़्यादा का क्षेत्र ये बन गया और लगभग 10 एकड़ के करीब, 8 से 10 एकड़ का ये पूरा कॉम्प्लेक्स बनाने की योजना थी। इसमें किसी नियम कानून का पालन नहीं किया गया। ये संपत्तियां जब मिलाई गई, अमलगमेट की गई, तो इसके लिए कोई प्रपोजल जो है वो लेआउट प्लान चेंज करने का, यानी कि 45 नंबर, 47 नंबर राजपुर रोड जो कि भीखूराम जैन मार्ग के नाम से अब जाना जाता है, इसके साथ साथ इसमें 8A और 8B flag staff road वो भी इसमें मिला लिया गया और उनका एड्रेस, नया एड्रेस हो गया 6 फ्लैग स्टाफ रोड, जबकि <clears throat> सरकारी रिकॉर्ड में ये आज भी 45-47 राजपुर रोड और आठ ए आठ बी फ्लैग स्टाफ रोड है। तो नियमों का उल्लंघन किया, लेआउट अप्रूव नहीं कराया, बिल्डिंग बाई बिल्डिंग प्लान अप्रूव नहीं कराए, ग्राउंड कवरेज मैक्सिमम थी जो उसके ज़्यादा की, उसके बाद एफ ए आर जितना अलाउड था उससे ज़्यादा एफ ए आर किया। ये तमाम नियम कानूनों को धता बता के सिर्फ एक ही बात कि जो कहे केजरीवाल वही सही, और इस नीति पे डिक्टेटरशिप की तरह से इन्होंने ये सरकारी खर्च से, जिस पर बताया जाता है 53 करोड़, लेकिन योजना 150 करोड़ से ज़्यादा खर्च करने की थी। मेरा ये कहना है कि इस पूरे मामले की सेंट्रल विजिलेंस कमीशन जांच करे। मैंने सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को शिकायत दी है और ये जो पूरा भ्रष्टाचार का एक बड़ा मामला सामने आया है, जो अपने आप को कट्टर ईमानदार कह रहे थे, आज वो भ्रष्टाचार के सबसे बड़े उदाहरण बन गए हैं। और आतिशी ने पहले चोरी चोरी घर पे कब्जा किया इस शीश महल पे, केजरीवाल जी ने भी पोजीशन पीडब्ल्यूडी को नहीं दिया और सीधा जो है आतिशी को दे दिया, और आतिशी ने भी कहा मैं रहने आ गई। और उसके बाद जब पीडब्ल्यूडी ने कार्रवाई की, पोजीशन लिया, उसके बाद वो नाटक करने के लिए अपने घर पे सामान रख के और कि मैं तो मेरे पास सड़क से काम करूंगी। अब जब उनको अलॉटमेंट हो गई है तो वो उनको सांप सूंघ गया पूरी aam aadmi party को। तो ये नाटक किस लिए हो रहा था? यानी कि गैर कानूनी तरीके से तरीके से कब्जा करो, गैर कानूनी तरीके से रहने आओ, और जब बात खुल जाए तो नौटंकी करो कि सड़क से काम करेंगे, और जब विधिवत हो जाए तो फिर सांप सूंघ जाए। ये अराजकतावादी लोग दिल्ली में अराजकता फैला रहे हैं, दिल्ली में सरकार नहीं चला रही, ये गैंग है जो दिल्ली को लूट रहा है और दिल्ली का भविष्य को अंधकार में ले जाने का काम कर रहा है।
तो कहीं ना कहीं कथित शीश महल घोटाले को लेकर पहले भी देखा गया है, जो भारतीय जनता पार्टी है दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को घेरती दिख रही थी। अब वहीं इस घोटाले में, कथित घोटाले में भारतीय जनता पार्टी के नए आरोप हैं। पहले भी देखा गया कि चुनावों में ये बड़ा मुद्दा था, लोकसभा चुनावों में, और आने वाले delhi vidhan sabha चुनावों में भी देखने को मिलेगा कि इस मुद्दे को लोगों के बीच जो ओपोजिशन है वो लेकर जाएगा। कैमरामैन नासिर खान के साथ अनमोल बाली की दिल्ली से रिपोर्ट।